कृष्ण का अपने भक्त के प्रति प्रेम तो सभी जानते हैं, लेकिन एक बार उनकी कृपा एक भक्त को ऐसी मिली कि भगवान ने खुद ही उसे दर्शन देने के लिए एक शानदार रास्ता ढूंढा। जी हाँ, कर्नाटक के उडुपी शहर में कन्हैया का एक बेहद विलक्षण मंदिर है। अगर आप भी किसी धार्मिक यात्रा पर जाने के बारे में सोच रहे हैं तो उडुपी में भक्त भगवान के प्रेम की कहानी कहते इस कृष्ण मंदिर के दर्शन कर सकते हैं। उडुपी मंदिर की स्थापना तेरहवीं सदी में वैष्णव संत श्री माधवाचार्य द्वारा की गई थी। बताया जाता है कि भगवान कृष्ण के एक अन्य भक्त थे कनकदास, लेकिन किन्हीं कारणों से उन्हें मंदिर में अंदर नहीं जाने दिया जाता था। उन्होंने कन्हैया से दर्शन देने की प्रार्थना की तो श्री कृष्ण ने उन्हें अपने दर्शन कराने का अनोखा रास्ता निकाला। उन्होंने पहले से स्थापित उस मंदिर के पीछे एक खिड़की बना दी। कहा जाता है कि कनकदास ने मंदिर की उसी खिड़की से कन्हैया के दर्शन करे। इसके बाद से ये परंपरा ही बन गई और आज भी भक्त उसी खिड़की से कन्हैया के दर्शन करते हैं। मंदिर में स्थापित कृष्ण की युवा अवस्था की आकर्षक प्रतिमा है। उडुपी में श्री कृष्ण के दर्शन के लिए भक्त सुबह छह बजे से दोपहर के डेढ़ बजे तक जा सकते हैं। इसके अलावा सुबह नौ बजे से दोपहर बारह बजे के बीच सुबह की पूजा का विधान है। वहीं शाम को मंदिर में दर्शन का समय पाँच बजे से है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ऐसे ही जानकारियों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए हमारे साथ।